अपका स्वागत है आसा करता हूँ आपकी परिचाओं की तैयारी अच्छी चल रही होगी और CGU अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत बहुत बहुतरी मौका है कि आप हमारे साथ जुड़ें और अपनी मैस की तैयारी को और बहुतर बनाएं मैस की जो सीरीस चल रही है उसमें आज का हमारा टऔपिक है ट्रेन रिलेटेट कोंशन जिसमें हम ट्रेन आधारी प्राशनों का अध्यन करेंगे यह जो topic है आपके चाल समय वद्दूरी से जुगा हुआ topic है जिसमें चाल वद्दूरी के concept का भी use किया जाएगा तो आईए देखते हैं यह questions जो आते हैं train आधारी question वह कैसे बनते हैं और कैसे आपको बनाना है इसको मैं बताने वाला हूँ ठीक है चलिए देखें यहाँ पर आपके पास दो conditions आती हैं और वो दो conditions को आप बिल्कुल एक ही formula से एक ही trick से बनाएंगे और आपके सारे train related problems या train वाले question आते हैं उसको आप आसानी से बना सकते हैं यह formula आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा S1 plus minus S2 बराबर L1 L2 by T बिल्कुल यही एक formula को आपको याद रखना है इस formula से मैं आपको पूरे के पूरे जितने भी train वाले questions हैं वह मैं आपको बना के दिखाऊँगा और आप भी बिल्कुल इस formula से पूरे questions solve कर सकते हैं अब इसमें क्या क्या चीजे हैं और कैसे कैसे करना है इसे ध्यान से देखने S1 के अगर मैं बात करूँ तो यह जो train होगी या जो पहली वस्तू होगी उसकी चाल है ठीक है पहली वस्तू की चाल पहली वस्तू की चाल है ठीक S2 के अगर बात करें तो यह सो करेगा आपको दूसरी वस्तू या अगर वह ट्रेन है तो ट्रेन की चाल ट्रेन की चाल तीसरा आपको दिख रहा है लेंद L1 L1 हो जाएगा पहली वस्तू की अगर लंबाई है तो पहली वस्तू की लंबाई के बारे में पहली वस्तू की लंबाई और L2 के अगर बात करें तो दूसरे वस्तू की लंबाई साथ ही साथ T जो है एक दूसरे को पार करने में लगने वाला समय दूसरे वस्तू को लगने वाला समय तो एक ही फॉर्मले से फिर से मैं बोर हम एक ही फॉर्मले से जितने भी ट्रेन वाले कोश्चन हैं बिल्कुल हम सॉल कर सकते हैं और कैसे सॉल होगा अब उसे ध्यान समझे यह हो जाएगा आपका क्या दो जो अबजेक्ट होंगे उनकी इक स्पीड है साथ ही साथ L1 L2 जो है उनकी क्या होगी लैंथ होगी और पार करने में एक वस्तू दूसरे वस्तू को पार करने में जो समय लगेगा वह क्या होगा यहां पर T होगा अब देखें दो कंडिशन यहां पर हो सकती है दो अबजेक्ट या तो सेम डारेक्शन में ही चले या तो अपोजिट डारेक्शन में चले तो दो कंडिशन यहां पर होंगी तो दो कंडिशन के आधारित यहां पर मैंने लिखा यहां पर ऐसो अंचाल में आप देख रहेंगी प्लस और माइनस लगा हुए तो प्लस का यूज कैसे करना है माइनस का यूज कब करना है उसे देखिए अगर train या दो object पहला case यदी यदी दो वस्तुएं या अगर कोई train है दो वस्तुएं या train एक ही दीसा में गती करे एक ही दीसा में या same direction में चले same direction में चले तो आपको formula क्या हो जाएगा यहाँ पर formula हो जाएगा S1-S2 बराबर L1 प्लस L2 बाई T तो आपको क्या कर देना है केवल यह चाल में क्या हो जाएगा यहाँ पर S1 माइनस S2 बराबर L1 प्लस L2 बाई T अगला केस क्या है इसी में याद रखेंगे यदी यदी यही दो वस्तुएं यदी यही दो वस्तुएं वीपरित दिसा में चले वीपरित दिसा अपोजिट डारेक्शन में अगर चले वीपरित दिसा या अपोजिट डारेक्शन में यदी चले उस केस में क्या होगा इनके चालों का योग होगा S1 प्लस S2 बराबर L1 प्लस L2 बाइट T यह आपका दूसरा फॉर्मूला दूसरा फॉर्मूला बिल्कुल एक ही फॉर्मूले को मैंने दो रूपे में बताया एक केस वह जब यहाँ पर जब यहाँ पर दो वस्तुएं क्या है सेम डारेक्शन में चले तो सेम डारेक्शन में चाल क्या हो जाएंगे घड जाएंगे और जब दोनों वस्तुएं क्या हो अगर अपोजिट डारेक्शन में अगर चले तो उस केस में क्या हो जाएगा यहाँ पर उनके चाल जूड जूड जाएंगे आप देखिए आपर उनकी लंबाईों में यहाँ पर कोई फरक नहीं है लंबाई में यहाँ पर क्या है प्लस माइनस आपको नहीं करना है केवल चाल में प्लस माइनस करना है क्लियर है यहाँ तक चीज़ें अब क्या-क्या फरक पड़ता है प्रश्णों में उसे मैं समझा देता हूँ तब फिर हम कोश्चन्स पर आएंगे देखिए पॉइंट को ध्यान से समझते चलिएगा अगर वस्तों में हम बात करें अगर दोनों वस्तों की अगर चाल है और दोनों वस्तों की लंबाई है तो आपका फॉर्मूला एजिडी से रहेगा कई बार यहाँ पर कोश्चन में आपको मिलता है कि एक ट्रेन जो है खंबे को पार कर रहा है ठीक है यदि ट्रेन खंबे को पार करेगा तो यहाँ पर दो आपजेक्ट हो जाएंगे पहला होगा ट्रेन और दूसरा होगा क्या कोई ने कोई खंबा ठीक तो यहाँ पर अगर ट्रेन ट्रेन और खंबे की अगर बात करें केस को समझते जाएगा ध्यान से केस में बताते जा रहा हूँ केस वन ठीक है यदि अगर आपको ट्रेन और खंबा अगर दिया गया हो ठीक है उस केस में क्या होगा आपको केवल S1 लेना है क्योंकि खंबे की कोई चाल नहीं होती तो S2 क्या हो जाएगा यहां पर S2 हो जाएगा 0 clear है यह हो जाएगा 0 साथी साथ यहां पर ट्रेन की लंबाई होगी तो आपको केवल L1 लेना है और L2 क्या हो जाएगा यहां पर तो L2 हो जाएगा इसमें क्या 0 क्योंकि खंबे की कोई लंबाई या लेन्थ नहीं होती इसके अलावा याद रखिएगा ट्रेन खंबे के जगा में यहाँ पर कोई बंदर के बारे में बात कर सकता है बोलता है कई बार कि ट्रेन जो है किसी बंदर को पार करे तो बंदर की भी कोई यहाँ पर क्या नहीं होगी लंबाई नहीं ली जाएगी नगण्या माना जाता है लेंद को और उसकी speed को भी क्या माना जाता है नगण्यम माना जाता है क्योंकि बंदर को क्या माना गया है इस सिर माना गया है उस case में भी आपका एक ही formula यूज़ करना है आपको ये क्या बन जाएगा S1 बराबर L1 by T लेयर है तो आपका जैसे ऐसा case आएगा उस अधार पर आपको क्या है ये formula चेंज करते जाना है अगर उसमें लंबाई है तो आपको length लेना है अगर length नहीं है उसकी तो उसको नगण्यमान लेना है ठीक जैसे कि अगर platform की बात करें तो platform का यहाँ पर चाल क्या होगा सुन्य होगा बट उसकी length होगी ऐसे आप इसका use आसानी से कर सकते हैं देखिए पहला और एक बिल्कुल आसान सा प्रश्ण है ना आप मेरे साथ बिल्कुल try करेंगे मैं उसी एक formula को बार बार लिखूँगा और उसी formula के according मैं solve करूँगा सबसे पहले formula लिख लेते है S1 plus minus S2 बराबर L1 plus L2 by T ठीक है चलिए देखते है यहाँ पर बोलता है 350 मिटर लंबी रेल गाड़ी ठीक है तो L1 के value दिया हुआ है कितना 350 ठीक है जो given data है उसे रख लेते हैं तो यहाँ पर दिया हुआ है L1 का value 350 मिटर फिर बोलता है यह जो है 54 54 km प्रतिगंटे की चाल से ठीक है ट्रेंड की चाल भी दी हुई है तो S1 कितना दिया हुआ है आपको 54 54 km पर आवर दिया हुआ है जो given है उसे पहले लिग लेना है फिर हम question solve करेंगे done चाल से 200 मिटर 250 मिटर के गुफा को एक के को क्या कर रहा है पार कर रहा है तो यहाँ पर दूसरा जो object है दूसरा जो object है वो क्या है गुफा और गुफा की length कितनी दी हुई है 200 मिटर clear है क्या तो L2 किसको बान रहे हम गुफा को और L2 के value कितनी मिल जाएगी आपको 250 मिटर मिल जाएगी ठीक आपको पूछा क्या है कि यह train जो है कितनी देर में कितनी देर में इसे पार कर लेगी याने आपको समय याटी निगालना है डन अब जो जो पता है उसको आपको formula में रखना है बस ठीक है अब ध्यान से देखकर आप बताईए यहाँ जब आप देखते हैं तो पहला object तो आपका हो गए train और दूसरा object क्या है यहाँ पर दूसरा object बोलेंगे sir गूफा है तो बताईए गूफा एक इस्तिर जगह है ठीक है वह कोई गती तो नहीं कर रही है और गती नहीं कर रही तो h2 क्या होगा तो बोलेंगे sir h2 हो जाएगा क्या यहाँ पर 0 तो यहाँ पर h2 कमान क्या ले लेना है आपको 0 ले लेना है तो आपके पास अगर h2 0 हो गया तो हमारे पास क्या बचा यहाँ पर देखे तो यहाँ पर बचेगा आपके पास s1 बराबर l1 प्लस l2 by t clear है क्या formula बिल्कुल आपका simplify हो गया क्योंकि h2 का कोई use नहीं है क्योंकि h2 क्या हो गया है गुफा का चाल गया है 0 है ठिक अब देखे अब अगला काम आपको क्या कहना है question solve करने से पहले आप देख लीजे कि सभी के unit बराबर है की नहीं तो आप यहाँ पर देखते 350 मिटर 500 मिटर और यहाँ पर हमें मिलता है कितना 54 किलो मिटर पर आवर तो मैंने आपको चाल समय दूरी वाले topic में बताया था कि किलो मिटर पर आवर से मिटर पर सेकंड में बदल जाएगा तो कितना हो जाएगा यह 15 मिटर पर सेकंड clear है क्या तो यहाँ पर आपको S1 पहली train की जो चाल है 15 मिटर पर सेकंड में मिल गए ठीक है किसी भी unit को किलो मिटर पर आवर को अगर मिटर पर सेकंड में बदलना है तो आप बस 5 मटे ठार का डायेट पूरा कीजिए यह बदल जाएगा किस में मिटर पर सेकंड डन अब पूरा value आपका एक सेम unit में आ गया है आपको बस value रखना है चलिए S1 का मान कितना है हमारे पास 15 15 रख लीजे इसके लावा आप देखिए हम पर length कितना है हमारे पास 350 मिटर अगला क्या रखना है आपको L2 रखना है L2 कितना है हमारे पास 200 मिटर ठीक है इसके लावा T क्या है T को हमको निकालना है इसे आगे solve करते हैं तो यहाँ पर T बराबर आपके पास हो जाएगा 350 पर ठीक हो जाएगा आपके पास 600 बटे 15 T का माना हमारे पास आजाएगा 1564 और यह 40 40 सेकंड 40 सेकंड में यहाँ गूफा को जो ट्रेन है वहाँ पार कर लेगी क्लेरे के यहाँ तक चीज़े समझ में आपको बिल्कुल ठीक है यहाँ पर 40 सेकंड में एक ट्रेन जो है गूफा को पार्क कर लेगी Done तो मैंने इस फॉर्मूले का यूज किया और फॉर्मूले के एकॉर्डिंग बस कोस्चन को solve कर लिए आप देखे आगे और कोस्चन आएंगे ठीक है यह तो एक गूफा थी इसके लाव प्लेटफॉर्म वाले कोस्चन दो ट्रेन प्रॉस कैसे होते हैं यह पूरे कोस्चन हम solve करें ठीक है बिल्कुल साथ में जुड़े रही है किसी प्रकर का doubt है तो comment section में आप पूछ सकते हैं ठीक चलिए प्लेटफॉर्म के according अगर हम solve करें प्लेटफॉर्म के according तो प्लेटफॉर्म को जो train है प्लेटफॉर्म को जो train है करीबन 10 second में पार कर रही है ठीक है और train की लंबाई यहाँ पर दे दी गए कितनी 120 मिटर उसके according अगर हम देखें तो S1 बराबर चलिए देखते हैं अगला question अगला question है हमारे पास एक rail गाड़ी 120 मिटर लंबे प्लेटफॉर्म को 10 second में तथा एक खंबे को 4 second में पार करती है rail गाड़ी की लंबाई तथा rail गाड़ी की चाल हमें ग्याद करना है अब ध्यान से देखें हाँ पर rail गाड़ी के बारे में बात किया कि rail गाड़ी जो 120 मिटर लंबे platform को पार कर रही है यहाँ पर कितने वस्तों हैं कितने object हैं उसे देखें तो पहला बोलेंगे सर यहाँ पर एक rail गाड़ी है दूसरा यहाँ पर platform की बात की गई है तीसरा एक pole की बात की गई है ठीक तीन object हैं इन तीन को object वाले question को आप कैसे solve करेंगे ध्यान से देखें बिल्कुल वही एक formula का use करने वाला हूँ इस formula के लावा किसी एक formula का use नहीं करूँगा ध्यान से देखें यदि अगर train जो है जब platform को पार करता है उस case की अगर हम बात करें train अगर किसी platform को अगर पार करें उस case की अगर हम बात करें तो formula आपका वैसा ही है ठीक formula क्या है हमारे पास S1 plus minus S2 बराबर L1 plus L2 by T ठीक है ना platform की speed अब बताईए platform की speed यहाँ पर होगी क्या तो आप कहेंगे सर यह platform की speed याने S2 क्या हो जाएगा इस बार दूसरे object की speed 0 हो जाएगा इसके लावा train की length दी गई है क्या तो train की length नहीं दी गई है इसलिए हम क्या मानेंगे उसे L1 मानेंगे साथ ही साथ platform की length दी हुई है कितनी 120 meter नहीं L2 की length हमें L2 की value पता है साथ ही साथ लगने वाला समय हमें दिया गया कितना 10 second तो जो जो आपको value पता है उसे हम लोग यहाँ पर रख लेते है तो S1 मराबर आपके पास हो जाएगा S2 के कोई 0 हो गया L1 की value हमें क्या है नहीं पता तो L1 plus L2 कितना पता है हमें length कितना पता है platform का 120 meter लगने वाला समय कितना है हमारे पास 10 second का ठीक है तो इसको हम equation क्या माल लेते हैं 1 माल लेते हैं तो S1 की value क्या मिली L1 plus 120 by 10 अगला हमारा काम क्या है कि बोल रहा है कि वही train same train है same train है वो क्या कर रही एक pole को पार कर दी तो pole के case में या खंबे के case में क्या होगा इसे देखो formula हमारा वही use होने वाला है S1 plus minus S2 बराबर L1 plus L2 by T done यहां दक चीज़े अब बताइए pole के बारे में अगर मैं बात करना हूँ तो pole क्या है इस तीर है constant है तो बताइए उसकी speed क्या हो जाएगी 0 ठीक इसके लावा pole की कोई length होगी क्या तो आप कहेंगे sir pole की कोई length होगी उसे हम क्या मानेंगे 0 मानेंगे तो यहाँ पर आपको formula क्या बन जाएगा तो formula बन जाएगा आपका s1 बराबर l1 by t ठीक है अब यहाँ पर कौन कौन सी value दी गए यह बताइए train की speed पता है क्या आपको आप बोलेंगे sir नहीं पता length पता है train की नहीं पता यहाँ पर पोल को पार करने वाला समय पता है इसलिए हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर value रख देंगे तो s1 बराबर l1 बटे 4 second क्योंकि पोल को पार करने का समय हमें पता है इसे equation क्या दे देते हैं 2 दे देते है done अब equation 1 और 2 को देखे from equation 1 and 2 equation 1 and 2 अब देखे s1 और s1 क्या बराबर तो left and side दोनों बराबर होने के कारण हम यहाँ पर क्या लिख सकते है l1 plus 120 upon 10 बराबर l1 बटा 4 ठीक है इसे solve कर लेते हैं यहाँ पर solve करेंगे कितना मिल जाएगा हमें cross multiply करेंगे 4 l1 2440 480 बराबर 10 l1 clear है इसको एक side ला लेते हैं l1 को तो 6 l1 बराबर 480 और l1 की value आ जाएगी यहाँ पर 80 meter 80 meter 80 meter clear है क्या ठीक है यह मिल गई आपको length किसकी length मिल गई यहाँ पर train की length आपको 80 meter length मिल गई अब देखिए अगला काम आपको क्या पूछा है train की चाल क्या होगी train की चाल तो train की चाल क्या माना है हमने S1 माना है तो S1 बराबर क्या होगा देखिए equation number 2 से देखिए S1 बराबर क्या है l1 by 4 और l1 की value कितनी है 80 तो यहाँ पर l1 का मान रखते है 80 by 4 और यह मिल जाएगा को कितना 20 meter per second meter per second अब देखिए यहाँ पर पूछा किसमे है आपको चाल को बोला है कि kilometer per hour में होता ही है kilometer per hour तो यहाँ पर आप याद रखिए एक concept में आपको फिर से revise करा दे रहूँ ठीक है आप याद रखिए गाइस concept को कि कभी भी अगर आपको kilometer per hour से meter per second में जाना हो तब आप क्या करेंगे 5 बटे 18 का गुणा करेंगे kilometer per hour से meter per second और यही अगर आपको meter per second से kilometer per hour में जाना हो उस case में आपको क्या करना है 18,5 का गुणा कर देना है 18 by 5 का multiply कर देना है हो जाएगा ठीक है चलिए तो यहां पर क्या करना है हमें 20 meter per second को kilometer per hour में करना है तो मैंने आपको बताया 18,5 का गुणा करना है तो आप क्या करेंगे यहां पर 18,5 का गुणा कर देजए तो 18 पटे 5 का गुनाग होगा, कितना हो जाएगा आपके पास? 5 चोग 20, 18 चोग 12 किलोमिटर पर आवर. Clear है क्या? ये मिल गई हमें क्या train की चार्ड. ठीक है? एक ही formula है, लिखने का तरीका, और case के उपर depend करेगा. जैसे मैंने बताया, कई बार आपको बंदर भी दे देगा, एक bridge भी दे देगा, pool भी दे देगा, उसके आधार पर दोनों object को देखना है. और तीन object के case में कैसे होगा, ये भी मैंने आपको बताया. ठीक है? आठ किलोमेटर पती घंटा की चाल से भागे जा रहे एक व्यक्ति को कितने देर में पार कर लेगा. अब बताये, यहाँ पर दो object क्या क्या है? तो आप बोलेंगे, सर, पहला object है, रेल गाड़ी, और दूसरा object है क्या? एक व्यक्ति. और कोई तीसरा object है आपको नज़र आ रहा है, तो आप बोलेंगे, सर नहीं नज़र आ रहा है. मतब एक ही single formula से हम लोग इसको solve गल लेंगे फिर से. तो यहाँ पर formula क्या हमारा पर? S1, S2 बराबर L1 प्लस L2 बाई T. Clear यहाँ तक? अब यह बताइए देखकर कि व्यक्ति जो है ट्रेंगी दिसा में भाग रहा है कि ट्रेंगे व्यक्ति को पार कर रहा है? तो मैंने आपको बताया था जब भी same direction की बात आएगी same direction एक दीशा की जब बात आएगी तब आपको formula क्या हो जाएगा यहां पर यह क्या हो जाएगा S1 minus S2 बराबर L1 plus L2 by P clear है आपको formula में क्या हो गया plus minus की जाएगा क्या ले ना आपको minus जब same direction में वही व्यक्ति अगर opposite हो था तो plus हो जाएगा ठीक है चलिए value रख लेते हैं अब हम बात करें तो हमारे पास given data क्या क्या है उसको सबसे पहले दे ले 62 km पती घंटे की चाल यहानि S1 का value दिया हुआ आपको 62 km पर आवर ठीक है अब 62 km पर आवर दिया हुआ बट बाकी यूनिट जो है आपको meter में दिया हुआ है तो आप क्या करेंगे सबसे पहले यहाँ पर meter per second कोई सबसे चीज़ को convert कर लेंगे ठीक है तो चलिए यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर land कितना दिया हुआ हुआ ट्रेन का हो जाएगी डन फॉर्मुले में अब रख लेते हैं फॉर्मुले में रखें कितना होगा 62-8 अब यह बताइए यह kilometer per hour में है इसे meter per second में दानले के लिए का करेंगे 5 by 18 का गुणा कर देंगे ठीक है साथी साथ length कितनी है हमारे पास 120 प्लस L2 के value कितनी हो गई 0 लगने वाला समय कितना T ठीक है 62-8 कितना हो जाएगा आपके पास 54 into 5 by 18 बराबर 120 बटा P ठीक है इदा solve कर देते हैं यह हो जाएगा आपके पास 18 3 टाइम में 15 और T का value आपको मिल जाएगा 120 अपान 15 या आप कह सकते हैं 8 सेकंड आठ सेकंड में 8 सेकंड में सेम डारेक्शन में व्यक्ती को वह पार कर लेगा clear है यहाँ तक चीजे तो आपको यहाँ पर जब सेम डारेक्शन वाला question आए तो जैसे मैंने बताया कि plus minus का use उस condition में आपको करना है उस condition में आपको करना है ठीक है सेम डारेक्शन बोलेगा तो minus और opposite direction ही अगर व्यक्ती होता तो आपको क्या लेना है plus लेना है ठीक है चलिए अगला question देखते है 64 km पति घंटे की चाल से जा रही 200 मीटर लंबी रेल गाड़ी अपने सामने ठीक है यह वही question है दूसरा question लेते है 100 मीटर लंबी एक रेल गाड़ी अपने विपरित से आरी 5 किलो मेटर पति घंटे की चाल से आते हैं व्यक्ती को 6 सेकंड में पार कर जाती यहां पे दो अबजेक्ट हमें नजर आ रहे हैं और आपको गाड़ी की चाल पुछा है और गाड़ी की चाल को हम क्या मानते हैं S1 मानते हैं तो S1 के बारे में पूछा हुआ है ठीक फॉर्मूला हम वही उस करेंगे S1 प्लस माइनस S2 बराबर L1 प्लस L2 बाइटी फॉर्मूले में जो चेंजेस होंगे वो कोश्चन के अकॉर्डिंग आपको कर लेने है ठीक है तो यहां पर आपको क्या दिया है वो 100 मीटर लंबी एक रेल गाड़ी अंटरपती गंटे की चाल से व्यक्ती की लेन व्यक्ती की स्पीड कितनी बोला है यहां पर व्यक्ती की स्पीड हमाने पस कितना है 5 किलोमिटर पर आवर और साथी साथ यहां पर लगने वाला समय आपको पूछा है व्यक्ति की speed है बट व्यक्ति की कोई लंबाई नहीं होगी इसलिए L2 क्या हो जाएगा यहाँ पर 0 हो जाएगा डन आपको पूछा क्या है हाँ पर समय के बारे में पूछा है समय के बारे में अब यहाँ पर बताईए यह दो object same direction में है कि opposite direction तो हाँ बोलेंगे सर यहाँ पर line में लिखा हुआ है क्या है वीपरी दिसा में चल रही है तो हमारा formula क्या हो जाएगा S1 प्लस S2 बराबर S2 बराबर L1 प्लस L2 बाइट 2 ठीक है जिसमें यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर व्यक्ति की length क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी 0 हो जाएगी S1 का अगर हम मान रखें तो S1 का मान हमें निकालना है प्लस S2 की value कितनी हमारे पास 5 km per hour ठीक है 5 km per hour अब क्योंकि यह km per hour में है इसलिए हम क्या करेंगे इसमें 5 बटे 18 का गुणा भी कर लेंगे डन यहाँ तक चीज़े ठीक L1 के अगर बात करें तो L1 का value कितना है हमारे पास 100 meter और लगने वाले समय T के बारे में आपको पुछा गया है ठीक है तो T का मान यहाँ पर हमें दिया गया है कितना 6 second T का मान हमें कितना दिया है 6 second ठीक है तो S1 प्लस 5 बराबर 100 बटा 6 इंटू 18 बटा 5 यह cancel यह cancel इसे से यहाँ cancel कर लेते हैं तो हमें कितना मिले गई है 60 ठीक है तो S1 का मान आपको मिल जाएगा S1 बराबर 60 माइनस 5 कितना मिल जाएगा आपको 55 meter per second 55 meter per second यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पर value या speed मिल जाएगी train की speed आपको 55 मिल जाएगी clear है कि यहाँ तक तो यह जो प्रश्न है यह जो प्रश्न है बिलकुल उसी format पर उसी अधार पर हमने solve कर लिया ठीक है अगला question देख लेते हैं Nash question 126 मीटर और 114 मीटर की दो रेल गाड़ियां विपरित दिसाओं में करमा नुसार 30 किलोमेटर पर दिघंटा और 42 किलोमेटर पर दिघंटे की चाल से चल रही है कितने समय बाद एक दूसरे को वो पार कर लेगी तो यहाँ पर simple आपको time पूछा गया है ठीक है formula आपको वही रहेगा S1 plus minus S2 बराबर L1 plus L2 by L2 by T ठीक है यही formula आपको same formula यूज़ करना है अब यहाँ पर बताईए क्या क्या दिया गया है तो आप बोलेंगे सर यहाँ पर पहरी रेल गाड़ी की speed कितनी दिया है 30 km प्रती घंटे ठीक है साथी साथ यहाँ पर बोला गया है दूसरी रेल गाड़ी की speed कितनी दिया है आपको S2 बराबर यहाँ पर दिया हुआ है 42 km पर आबर done ठीक है इसके लाब लेंध की बात करें तो पहली रेल गाड़ी की लेंध कितनी है हमारे पास 126 मिटर और साथी साथ दूसरी रेल गाड़ी की लेंध कितनी हमारे पास तो आप कहेंगे सर यहाँ पर लेंध हमारे पास 114 मिटर done यह हो गया पूरा डेटा साथ ही साथ आपको पुछा क्या गया है टाइम के बारे में पुछा गया है अब देखें यहाँ पर आपके पास जो यूनिट है यूनिट के बारे मैंने हमेशा बोला कि अगर मीटर में दिया गया है यह मीटर में है तो आपको एक किलो मीटर पर आवर को किस में बदलना होगा किस में बदलना होगा तो meter per second में बदलना होगा तो यह formula में जब हम लिखेंगे तो वहाँ पर बदल लेंगे अब देखें आप पर यह same direction में चल लेंगे opposite direction में इसे आप check कर लिए तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि दोनों क्या है विपरी दिशा में चल रहे हैं और विपरी दिशा में क्या होते हैं चाल जूड़ जाते हैं तो यहाँ पर क्या होगा आपका फॉर्मूला तो आप कहेंगे S1 प्लस S2 बराबर L1 प्लस L2 बाई T यहाँ पर कोई भी चीज नेगलिजिबल नहीं होगी क्योंकि ट्रेन दोनों गति मान है और दोनों ट्रेन की एक लेंथ होती है ठीक चलिए तो यहाँ पर अगर S1 का मान रखे तो हमारे पास कितना है 30 30 प्लस 42 और साथी साथ क्योंकि यह किलोमेटर पर आवर में है इसलिए हम क्या मल्टिप्लाइ कर देंगे मिटर परसेंट में दलने के लिए 5 बटे 18 का गुणा कर देंगे अब L1 प्लस L2 L1 प्लस L2 कितना है हमारे पास 126 प्लस 114 बटे समय कितना होगा T को हमको क्या करना है निकालना है ठीक है चलिए तो कितना होगा यह 72 इंटू 5 बाइ 18 और इसे जोड लेते हैं तो कितना मिलेगा हमें 6,4,10 और 4 और 240 ठीक है इसे पूरा सॉल करते हैं 18 चौंग 72 यह 20 बराबर 240 बटर T और T का एक फाइनल मान आपको मिल जाएगा यहाँ पर 240 अपान 20 ठीक है तो T जो है या ट्रेंज 12 सेंड में 12 सेंड में एक दूसरे को पार कर लेंगी ठीक है तो इस प्रकार से इस प्रकार से आपके जो भी कोश्चन आएंगे जैसे भी कोश्चन आएंगे आप उसे आसानी से सॉल कर सकते हैं ठीक तो यह जो आपका टॉपिक था यह Speed and Time से related topic था train related problems के questions आते हैं ऐसे question जो है ये बिल्कुल एक single formula पर आप बना कर देखे और किसी प्रकार का अगर doubt होता है तो आप comment section में हमसे पूछ सकते हैं हमसे doubt clear कर सकते हैं ठीक है मिलते हैं नए वीडियो में नए topic के साथ धन्यवाद